हेलो अब्रीबान गुट मोर्निंग कैसे हो आप सब हेलो दोस्त नमस्ते आज मैं पत्ते वाले मस्रूम बनाने जा रहे हूं इसको मैं एक केजी के करीम में है इसको मैं गरम पानी में बॉयल कर लूँगी नमक डाल करके उसके बाद मैं दोओंगी अच्छे से दोने के बाद इसको मैं देखती हूं क्या बनाते हूं यह पत्ते वाली मस्रूम है मैं गर्म-पानी हलका सादी में घुबाएल कि लिए हलका डाल करके आप आप इसको में फ्रेज कर दी हूं इसके नहीं इस तरह से में इस ते काट करके पिछे काट करें ऊस्डराण जो है o और मैं यह तरब खिरानन चणा देती हूं आज गुरु को नीमा है दोस्त दोस्तों यह मश्रूम हर जगा नहीं मिलती है जंगलू में यह होता है मैं नेपाल से मंग आई हूं कि एक मुठी चावली हूं पहले इसको भी हो दी हूं भी होने के बाद इसको हाथ से मसल करके इसको में खिर्यानन्द बनाऊंगी इसको सिर्फ गरब करना है हेलो दोस्तों नमस्ते मैं डेजी सी स्वागत करते हूं अपने चैनल पे दोस्तों मैं निपाल से पत्ते वाली मसल मंग आई हूं इसको मैं छोटे श्रुट टुकड़े में काट करके नमक डाल करके हाब बॉयल कर ली हूं क्योंकि बाहर से आता है इसको मैं हर सब्जी को मैं हलका नमक डाल करके हलका गरम पानी में धो लेती हूं इसको मैं फ्रेज करके देखिए इस तरह से पत्ते पत्ते वाली मश्रुम मिलती है यहां एक तरफ मैंने खिरानन चढ़ा दी हूं एक तरफ मैं सब्जी बना रहे हैं इसको मैं फ्राइ करूंगी इसको मैं फर हमने फ्राइ करके और मसाला त्यार करेंगी दोस्तों में बाहर से मंगाई हूं नेपाल से नेपाल में मिलती है मटम मस्रुम् पत्ते वाली मस्रुम और एक और जंगली मस्रुम होता है वह भी मिलता है लेकिन मुझे बहुत पसंद है पत्ते वाली मस्रुम इसको मैं हल्दी डाल करके हल्का फ्राइ करूंगी बॉरके जंगे बॉरकार नेपाल करके इसको मैं हआ जब करूंगी पेस्ट में मटानी से प्यार ही लगता हूँ मसाले त्यार करने जा रहा है 3 हरालेश्या 1 गटला सुन 2 प्यार इतना को मैं पेस्ट बनाऊँगी इतना को मैं काट करते खुर्ण दालेगी और इतना के त्रह prossा प्युक्त आपरो बनाप्द त्रह्पनarken भψErलें बनाश्ल हुन बनाट मुद्या क्रेश्या बनाट दोस्तों आप इसे बनाते हो कमेंट करके बताना कि मैं एक चमाचीरा डाल रहे हैं नो फोरण में कि एक इंच डाल चीनिक वाइट पेपर चार पिस एक लॉंग एक ही लॉंग डालूग दालूग वह पड़ा जाता है कि एक छोटा प्याज एक गाठ लसुन तीन हरा मिर्चा का पेस्ट बना ली हूं दो छोटा छोटा प्याज को मैं छेल करके काट करके बारी काटी होई इसमें पैड करोंगी प्रॉंग नहीं को मैं लाव में बना ली है बना लाव में पेस्टो बना ली है लाव में थाप पेस्टा बना ली है यह तुम्स भाव धूग् अब इसमें मसाला एड़ करूंगी सबसे पहले कुछ नमक पाले भी नमक डाल चुकी हूं हलका डालोंगी यह पेश्ट में बनाई थी को मैं आड़ करूंगी इसको नमक बड़ Cave यह जोच मैं आड़ मैं आड़ का थी को नमका डाल है इसको मैं पांच म्रेट तक भूणू हुआ। लैसन के शमें खतम हो जाएगा तब, तक मैं इसको भूनूगों। लैसन का कच्छापन हट जाएगा तब मैं इसमें असाला एड़कर होगी नमक डाल चुकी हूं। दोस्तों मैं हल्दी रेडी में टलाती हूं। अला एड़ करते हूं। एक चमच, थल्दी, पता चमच से एक चमच, मिर्चा, लाल मिर्च बॉदर, यह मैं मसाला घर्टे प्यार कते हूं। सबजी मसाला है। इसमें बहुत सारे चीज डाला हुआ है। कभी मैं इसको बताऊंगी इसमें क्या-क्या एड़की हूं। इसको डालने के बाद न दर मसाला की जरूरत है, न सबजी मसाला की जरूरत है, न खिचन की का जरूरत है। यह मैं घर में बनाते हूं। दो चमच यह डाल देए। दोस्तों मैं केसर इसमें आड़ कर रही हूं। खेरानन्द में अब होने जा रहा है। आस्ते आस्ते के इसका कलर आएगा। ओरिजिनल केसर रहता है, तो इसमें डालते कलर नहीं आता है। आस्ते आस्ते आता है। आस्ते आता है। प्रश्चाओ आस्ते रहा हूं। छोटी हरी हरी हिलाइची के पड़ा। आधा चमच। कि नहीं इसको भी पॉडर बनाकर रखते हूं आप कि अब कि अब कि अब कि अब कि अब देखे में इतना ड्राइफॉट्स को कि इतना सारा किसमी से दो चमबच के करीब 20 या 25 पीस किसमी से 10 पीस काजू होगा 10 पीस 15 पीस वादाम होगा सब इसको मैं बिना फ्राइ किये हो डाल रहे हूं खेरानन में मैं कच्चे डालती हूं तरब मुपे पढ़ता है तो अच्छा लगता है कि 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 इसको बनने का सही तरीका यह है दोस्तों इसको चमबच से मैं गिरा रही हूं गिरते गिरते पूरा अगर गिर जाता है तो समझे कि बन गया पूरे तरह से पक गया है और कहीं रूख जाता है तो थुड़ा बाकी है लेखिए इस तरह से मैं टेस्ट करती हूं पकने का अगर बन गया त्यार है पुरा तो पूरा गिर जागा सट से और नहीं तो थुड़ा रूख जाएगा यह त्यार हो गया पूरा झाल्च झाल्चिए झाल्च झाल्चिए तो झाल्चिए कि दोस्तों में पांच में तक पकाऊंगी पांच में तक पकने के बाद मैं इसको सर्फ करूंगे कि पांच में तक इसको इसी तरह करके मैं पकाऊंगी लोफ लेम पर अगया पत्ते वाले मस्रूम का सब्जी बिल्कुल रेडी हो गया है देख सकते हो आप दोस्तों मैं हस्बन के लिए अपने थाले लगाई हूँ मेरे हस्बन पराठा पूरी नहीं खाते हैं रुखा फलका खाते हैं यह रहा है उनका थाली रेडी है लंज के लिए मस्रूम का सब्जी है खिरानन्द है रुखा फलका है लेवन्टी है झम चुषाएप्स अज करंचल Sometimes को पराई गाले लांप्स झvenge। सुन का मस्राफ़ फमी को स्ड़ प्या लुखा एर बाले को स्भोह बाले लेई पेंग मा का जब